नमस्कार दोस्तों, मैं Lalita Agarwal PSSM blessings audio team Kolkata से बोल रही हूँ। पिछले ऑडियो में हमने जाना कि Torkom ji five pointed star के बारे में बात कर रहे हैं। उन्होंने जो स्वप्न देखा उसके बारे में बता रहे हैं। ऑडियो नंबर 177 में वह बताते हैं, उस व्यक्ति ने, उस हाथ ने स्टार के पॉइंट्स के बारे में बताया। फिर कहा, मध्य मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा क्योंकि तुम अभी किसी को मत बताना। थोड़ी देर बाद में मैंने कहा, ये इतने सुंदर हैं, लेकिन दूसरे दिन मैं जग गया और मैं उस स्वप्न को देखने की कोशिश कर रहा था। मैंने कहा, तुम कहाँ गए थे? मुझे उन दोनों चीज़ों के बारे में बताओ ताकि यह कंप्लीट हो। मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। दो साल बाद वह व्यक्ति फिर आया। हालांकि यह व्यक्ति नहीं था, यह एक हाथ था। उसने कहा, मध्य में यह एक तीर है, यह प्रयास है, परफेक्शन की तरफ प्रयास। आप जो भी करते हैं, जो भी सोचते हैं, जो भी महसूस करते हैं, जो भी एक्टिवेट करते हैं, इसे परफेक्ट बनाइए, परफेक्शन पर पहुंचिए। मैंने पूछा, वह क्या है? वह लाइन, त्रिभुज के नीचे का भाग, अगर आप इसे नीचे खींच दें तो यह एक टी बन जाता है। उसने कहा, यह एक बलिदानपूर्ण सेवा है, यानी स्वयं को अस्वीकार करना। इस तरह हमारे पास सात प्रिंसिपल्स आए और इन वर्षों में मैंने सारी किताबें, मेरे सारे लेक्चर्स इन सात प्रिंसिपल्स के एक्सिस पर ही आधारित रहे। सौंदर्य, अच्छाई, धर्म, आनंद, स्वतंत्रता, प्रयास और बलिदानपूर्ण सेवा। इसलिए मैं कहता हूँ, हमने कोई धर्म नहीं बनाया, हमने इस पार्ट या उस पार्ट को सर्व नहीं किया। हम एक इंटरनेशनल ग्रुप थे जिसमें हर कोई आ सकता था, भाग ले सकता था, खुशी महसूस कर सकता था और कहीं भी हर्ट फील नहीं करता था, क्योंकि ये प्रिंसिपल्स जीवन प्रदान करते हैं, धर्म नहीं।
इसलिए हमने एगोरा में काम शुरू किया। यहाँ हमारे पास दस बीस लड़के लड़कियाँ थे जो गड्ढा खोदने का काम करते थे, सहायता करते थे, तार लगाते थे, पानी देते थे, इलेक्ट्रिसिटी का काम करते थे। यह बहुत मेहनत का काम था और उसमें बहुत श्रम और बहुत सारी मेहनत लगती थी और हमने यह किया। इस स्थान पर हमने 20 और किताबें प्रकाशित की, एक के बाद एक। आज तक मैंने 140 किताबें लिखी हैं, जिसमें से 50 प्रकाशित हो चुके हैं। बाकी पैसों के या हमारे श्रम के इंतज़ार में है। हम इस काम को करेंगे ताकि भविष्य में हम आपके हाथों में एक धरोहर छोड़कर जाएं और इस पूरे विश्व में उन हजारों लाखों दोस्तों के हाथों में भी जो मेरी किताबें पढ़ते हैं, स्विट्ज़रलैंड में, फ्रांस में, पोलैंड में, इटाली में, स्पेन में, साउथ अफ्रीका में, ब्राज़ील में, अर्जेंटीना में, सभी मेरी किताबें पढ़ते हैं। मैं ब्राज़ीलिया गया, हजारों हजारों लोग थे जो मेरे लेक्चर्स को सुन रहे थे, मेरी सभी किताबों को पढ़ रहे थे। बारह तेरह किताबें थी जो अभी ही प्रकाशित हुई थी और ट्रकों द्वारा लाई गई थी और एक ही दिन में सभी किताबें वितरित हो गई। यह एक महान सफलता थी। 1977 या 1978 में हम एक दूसरी शाखा खोलना चाहते थे। हमने बहुत जगह देखी और उसके बाद सेडोना, एरिजोना गए। सेडोना में हमें एक जगह मिली सात एकड़ की, जिसके दाम थे साढ़े तीन लाख डॉलर। अगर आप सेडोना आए, हमसे मिले तो यह जगह देखिए, यह बहुत सुंदर है, लेकिन इतनी बड़ी रकम कैसे पे करें? हमारे पास सिर्फ पचास हज़ार डॉलर थे। हमने डाउन पेमेंट लिखा और कहा बाद में ईश्वर को इसे चुकाने दिया जाए, हम नहीं पे कर सकते, ईश्वर ही इसे चुकाएगा। वह ईश्वर क्यों है? उसे कुछ तो करना ही पड़ेगा। एक दिन मैं अपने ऑफिस में बैठा हुआ था, एक लड़का आया, ढीला ढाला सा। उसने पूछा, क्या आप मेरी सहायता कर सकते हैं? मैं एक बड़ा बिजनेसमैन हूँ। मैंने कहा, हाँ।
वह लेकिन एक बड़े बिजनेसमैन की तरह लगा नहीं। उसने कहा, मुझे अल्कोहल की समस्या है, ड्रग की प्रॉब्लम है और मेरा पूरा काम बर्बाद हुआ जा रहा है। प्लीज़ मेरी सहायता करिए। मैंने कहा, ठीक है, क्या तुम सात दिनों तक मेरे घर पर रह सकते हो? उसने कहा, हाँ। मैं उसे घर लेकर गया। सात दिनों तक मैंने उसे मेंटल एक्सरसाइजेस करवाई, जब तक कि मैं श्योर नहीं हो गया कि वह अब ठीक हो गया है। उसने कहा, मैं ठीक हूँ, मैं अब स्वस्थ और सुंदर महसूस कर रहा हूँ। उसने मुझे धन्यवाद दिया, मेरे हाथों को किस किया और बाय बाय कहकर चला गया। मैं सोच में पड़ गया। सात दिनों तक उसने खाया पिया, यहाँ सोया और उसने एक पैसा भी पे नहीं किया। मैंने कहा, ईश्वर पे करेगा, अब पे करने की जिम्मेदारी उसकी है। एक महीने बाद मुझे TORKOM SARAYDARIAN के नाम एक चेक मिला, वह भी दो सौ हजार डॉलर का। मैंने अपने सेक्रेटरी को बुलाया और पूछा, क्या लिखा है, दो सौ, दो हजार या बीस हजार? वह बोली, यह दो सौ हजार है। मैंने कहा, फिर से देखो, यह दो सौ हजार थे। हमने तुरंत आवास के लिए लिया गया, हमने ऋण चुकाया, इसलिए दो सौ पचास हजार चुका दिए गए। बचे हुए पैसे भी हमने धीरे-धीरे चुका दिए। इसलिए 1980 में सेडोना में हमने अपना पहला हॉल निर्मित किया। हमने यह जगह ऐसे ही बना ली थी। एक बार फिर हमने कुछ लोगों को लेकर शुरुआत की, लेकिन कुछ सालों के बाद भी यह संख्या कम होती जा रही थी। अथॉरिटीज़ की तरफ से हमारे सामने बहुत सारी समस्याएँ आई। आखिरकार ईश्वर ने इसे पूरा पोंछ डाला और अब हम ग्रुप की तरह कार्य करने के लिए ऑथोराइज्ड हो गए थे। हमारी कैपेसिटी पचहत्तर लोगों की थी, लेकिन कुछ सालों बाद यह संख्या बढ़ गई और अब हमारे पास हर रविवार को सत्तर से अस्सी लोग आने लगे। अटेंडेंस इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि हमने एक नई सैंक्चुअरी निर्माण करने का निश्चय किया। बहुत सारी कठिनाइयों के बाद हमें ग्रीन सिग्नल मिल ही गया। हम सेडोना में पूरी तरह एस्टाब्लिश हो गए थे, वह भी सर्वश्रेष्ठ रेप्यूटेशन के साथ।
आज के लिए इतना ही। अगले ऑडियो में हम एक नई घटना को जानेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत आभार। आपका दिन शुभ हो।